Hello students, welcome to Gyanm. कैसे हैं आप सब? आज का हमारा टॉपिक है दिल्ली पुलिस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। तो चलिए देखते हैं पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो जितने क्वेश्चंस करेंगे उतने कम हैं। हाँ जी, इस साल खाकी वर्दी लेके रहेंगे। हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे पास क्वेश्चन कैसे आया। In the following question select the related word from the alternatives. मुझे बताना है कि इसके बाद क्या आएगा। अब मुझे देखना है ए बी सी डी का क्या रिलेशन है। तो मैंने यहाँ पर डाला वन टू थ्री फोर, इनकी पोजीशन वैल्यूज डाली। ए पहला अल्फ़ाबेट, बी दूसरा, सी तीसरा, डी फोर, एज ऑन। ठीक है, तो मैंने क्या करना है, पोजीशन वैल्यूज डाली। अब यहाँ देखा मैंने क्या हो रहा है, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। अब इसमें क्या हो रहा है, तेरह ऐड हो रहा है, इसमें कितना ऐड हो रहा है चौदह, इसमें कितना ऐड हो रहा है पंद्रह, इसमें कितना ऐड हो रहा है सोलह। यहाँ तेरह ऐड हुआ, यहाँ चौदह, यहाँ पंद्रह, यहाँ सोलह। तो अगले में बताना है क्या आएगा, एफ जी एच आई। तो इसमें बताना है अगला क्या आएगा। एफ की पोजीशन वैल्यू जी सेवन एट नाइन, तो ये मैंने पोजीशन वैल्यूज डाल दी। अब मुझे क्या करना है, इसमें तेरह ऐड, इसमें चौदह ऐड, इसमें पंद्रह ऐड, इसमें सोलह ऐड। ठीक है, तो छः प्लस तेरह उन्नीस एस, सात प्लस चौदह इक्कीस तो यू, आठ प्लस पंद्रह कितना हुआ तेईस, तो तेईस क्या होता है डब्ल्यू। हाँ जी, नौ प्लस सोलह पच्चीस, तो आंसर आ जाएगा एस यू डब्ल्यू वाई। तो मेरा ऑप्शन हो गया डी। चलिए दोबारा देखें हमने क्या किया, ए बी सी डी की पोजीशन वैल्यूज डाली, फिर एन पी आर टी की डाली, फिर मैंने देखा इसमें क्या हुआ, तेरह बढ़ा, इसमें चौदह, इसमें पंद्रह, इसमें सोलह। तो मेरे पास जो ऑप्शन है, क्वेश्चन है, उसमें भी तेरह बढ़ाएंगे, फिर चौदह, फिर पंद्रह, फिर सोलह। तो छः प्लस तेरह उन्नीस, सात प्लस चौदह इक्कीस, ठीक है, आठ प्लस पंद्रह तेईस, फिर कितना आ गया पच्चीस। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी सिमिलर है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ब्लॉक्ड का कोड ये है, तो बताइए इससे पहले क्या आएगा जिसका ये कोड है। अब मेरे पास ब्लॉक्ड का कोड ये कैसे बना, ये चेक करते हैं। हाँ जी, अब देखिए ऑपोजिट लेटर्स का एक कंसेप्ट होता है, उसमें क्या होता है, दो लेटर्स एक दूसरे के ऑपोजिट तब होते हैं जब दोनों का सम कितना आता है ट्वेंटी सेवन। दो लेटर्स एक दूसरे के ऑपोजिट तब होते हैं जब दोनों का सम कितना आएगा twenty seven. B two Y twenty five, तो कितना जमा हो गया सताइस।
एल बारह ओ पंद्रह तो कितना हो गया सताइस, ओ पंद्रह एल बारह तो कितना हो गया सताइस, तीन और चौबीस सताइस, ठीक है। तो ये इन दोनों का सम कितना बन रहा है ट्वेंटी सेवन। बाकी मैं आपको शॉर्टकट भी सिखाऊंगी by O L X, O L X, cracks, P K movie, even, don't worry. तो ये एक दूसरे के क्या हैं, ऑपोजिट लेटर्स। मुझे इसके ऊपर वाला निकालना है कि उसके ऊपर क्या आएगा। अब ओ का ऊपर क्या आएगा, एल, जेड का ऊपर क्या आएगा, ए, एफ के ऊपर क्या आएगा, हाँ जी उफ, रीजनिंग वाली मैम कितना काम देती है, ठीक है, तो उफ, हाँ जी एम का ऑपोजिट होता है एन, एक्स का सी, एस का एच, श्री। तो आंसर आ गया लॉन्च। अदरवाइज आप पोजीशन वैल्यूज डाल के भी कर सकते थे, ये पंद्रह, ये छब्बीस, ये छः, ये तेरह, ये चौबीस, ये उन्नीस। तो सतारह सताइस बनाने के लिए बारह ऐड, यहाँ एक ऐड, यहाँ पे इक्कीस ऐड, यहाँ पे चौदह ऐड, यहाँ पे तीन ऐड, यहाँ पे आठ ऐड। तो मेरा आंसर आ जाएगा लॉन्च। तो वो मेरी कौन सी ऑप्शन है, फर्स्ट। दो लेटर्स एक दूसरे के ऑपोजिट कब होते हैं, जब दोनों का सम 27 बने। चलें अगला क्वेश्चन है, बताए ऑड वन आउट। तो इसमें मुझे ऑड वन आउट बताना है। 919, 949। तो इसमें मैंने देखा कि 30 बढ़ा, 646, 688, यहाँ पे मैंने देखा कि 40 बढ़ गया, यहाँ पर कितना बढ़ा 20, यहाँ पे कितना बढ़ा 34 से 64, तो 30, यहाँ बढ़ा 30, यहाँ बढ़ा 648 से 686, 40, यहाँ पे बढ़ गया अपना 20 और यहाँ पे बढ़ गया 30, ठीक है। अब ये तो कोई लॉजिक नहीं बना। अब ध्यान से देखते हैं कि इसमें और क्या हो सकता है। अब इसमें देखिए सारे ऑड नंबर्स हैं, इसमें सारे इवन नंबर्स हैं, ये भी सारे इवन नंबर्स हैं, ये भी सारे इवन नंबर्स हैं, थ्री को छोड़ के, ठीक है। तो मेरा ऑड वन आउट कौन सा हो जाएगा, ए, क्योंकि इसमें ज़्यादा क्या है, ऑड नंबर्स, तो मेरा ऑड वन आउट क्या हो जाएगा, ये। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले में अलग सा बताना है कि अलग सा कौन सा है। अब यहाँ देखिए क्या हो रहा है, 46 से 54। अब 46 से 54 कैसे बना होगा? अगर मैं इनकी पोजीशन ये देखूँ रिवर्स, हाँ जी, ये इसको छोड़ के बाकी सब क्या हो रहा है, रिवर्स। 71 का क्या होगा, 17, 31 का क्या हो गया, 13, 79 का क्या हो गया, 97। ये सब एक दूसरे के रिवर्स हो रहे हैं। 71 का 17, 31 का 13, 79 का 97। तो ऑड वन आउट कौन सा हो गया, ये वाला। तो उत्तर आ गया ए।
चले अगला प्रश्न है, इस फिगर में स्क्वायर्स बताएं, इस फिगर में कितने स्क्वायर्स हैं। तो जब मैं आपको काउंटिंग ऑफ फिगर्स बताऊंगी तो इसमें बताऊंगी कि हम अगर मेरे पास ऐसी फिगर है तो हम स्क्वायर्स कैसे काउंट कर सकते हैं। अब इसमें हम स्क्वायर्स कैसे काउंट कर सकते हैं, मैंने देखा ये पहला, ये दूसरा, फिर एक दो तीन, ठीक है, तो ये मेरा बन गया तीन बाय दो का मैट्रिक्स। तीन बाय दो के मैट्रिक्स में हमने क्या करना है, तीन बाय दो के मैट्रिक्स में हमने क्या करना होता है, हमने इसको डिक्रीजिंग में लेकर आना है, पर कहाँ तक, जब तक वन ना आ जाए। तो मैंने इसको डिक्रीजिंग में किया, पर कब तक, जब तक वन ना आ जाए। तो तीन इंटू दो प्लस दो इंटू एक, ठीक है, तो तीन इंटू दो प्लस दो इंटू एक। अब ये एक आ गया, इसका डिक्रीजिंग दो, इसका डिक्रीजिंग एक, तो मुझे आगे नहीं जाना, तो ये डिक्रीजिंग में आ गया, कितने आ गए, छः प्लस दो आठ, ये तो बन गए आठ स्क्वायर्स। पर देखिए हम शायद कुछ छोड़ दें, कौन सा छोड़ रहे हैं, ये वाला, ये भी तो एक स्क्वायर है, नाइन, फिर ये टेन, फिर ये इलेवन, फिर ये ट्वेल्व, ठीक है, नौ दस ग्यारह बारह, तो ये हो गए बारह। अभी भी दो छोड़ रहे हैं, ये देखिए कौन सा दो, हाँ जी कलर चेंज करते हैं और पता चलेगा, ये देखिए तेरह, तो थर्टीन नंबर ये वाला, तो थर्टीन, उसके बाद फोर्टीन ये वाला फोर्टीन, ठीक है। जब मैं इनको मर्ज करूंगी तो एक ये स्क्वायर भी तो बन रहा है। अभी मैंने ये फिगर ली थी रेड वाली, अगर मैं रेड और ब्लू को इधर मर्ज कर दूं तो ये भी तो एक स्क्वायर बन रहा है। तो कितने आ गए, चौदह स्क्वायर्स, तो मेरा उत्तर आ जाएगा चौदह। तो ये पूरा का पूरा टॉपिक आपको सिखाया जाएगा काउंटिंग ऑफ फिगर्स में। तो काउंटिंग ऑफ फिगर्स में आपके पास अगर सेम डायरेक्ट सेम फिगर्स हैं तो आपके पास फॉर्मूला है। अगर फिगर थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो गई तो आपको थोड़ा ध्यान से करना पड़ता है। चले अगला प्रश्न है अपना डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का। क्वेश्चन में कहा जा रहा है विनय अपने घर से चला 80 मीटर नॉर्थ। अब विनय अपने घर से चला 80 मीटर नॉर्थ, फिर उसने लिया राइट टर्न और 30 मीटर गया। अब यहां से उसने राइट टर्न लेना है तो राइट टर्न किधर हो जाएगा, इधर 30 मीटर। फिर उसने राइट टर्न लिया और 40 मीटर गया, तो अब इसका राइट टर्न कहाँ होगा, नीचे, तो राइट टर्न नीचे। अब गलती क्या करते हैं बच्चे, ये 80 और ये 40 है, तो 40 80 का क्या होना चाहिए, आधा।
ये 40 है और ये 80 है, तो 40 क्या होना चाहिए, 80 का आधा, तो यहाँ तक आ गया। How far is he now from his home, वो कितनी दूरी पे है अपने घर से, ये बताना है, कितनी दूरी पे है अपने घर से। अब देखिए शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है मुझे। अब ये निकालने के लिए पहले मैंने इसको हाफ में डिवाइड किया, ये पूरा 80, तो ये 40 और ये भी 40, ठीक है, ये 80 है पूरा, तो ये 40 और ये 40, ये 30 और ये भी 30। अब 40 और 30 का हाइपोटेन्यूज निकालना है, तो क्या हो जाएगा, पाइथागोरस थ्योरम लगाया, 40 की स्क्वायर प्लस 30 की स्क्वायर, हाँ जी 4 का स्क्वायर 16, 0 हो गए डबल, 3 का स्क्वायर 9, 0 हो गए डबल, तो कितना आ गया 2500। तो 2500 का अपना आ जाएगा 50 मीटर, तो मेरा उत्तर आ जाएगा 50 मीटर, ठीक है, तो मेरा आंसर आ गया 50 मीटर। दोबारा से देखें, विनय अपने घर से चला 80 मीटर नॉर्थ, ऊपर गया, राइट टर्न लिया 30 मीटर, फिर राइट टर्न लिया 40 मीटर। अब गलती क्या करते हैं बच्चे, यहाँ तक ले आते हैं, तो ध्यान से बनाना है, 40 मीटर यहीं रोक देंगे। कितनी दूरी पे है अपने घर से ये बताना है। हाँ जी, ये पूरा 80, तो ये 40 और ये 40, तो ये 40 और 30, तो कितना आ गया 50 मीटर। चले अगला प्रश्न है अपना नंबर सीरीज का। क्वेश्चन में कह रहा है कि बताए इस फिगर में क्या आएगा, मुझे इन दोनों को नोट करना है और ये समझना है। अब देखिए इस क्वेश्चन में दो तरीके अप्लाई हो रहे हैं। पहला तरीका, 5 में 4 ऐड किया 9, 5 चौके 20, 5 प्लस 4 9, 5 4 ज़ा 20, तो एक तो ये बन गया। 3 प्लस 8 11, 8 या 24, तो ये भी ठीक है। 9 प्लस 4 13, 4 9 ज़ा 36। अब देखिए 36 तो अपने पास कोई ऑप्शन में ही नहीं है, तो 36 तो मेरे पास है ही नहीं। तो जब मैं ये तरीका अपनाऊंगी तो मेरा आंसर ही नहीं आ रहा। अब मैं दूसरा तरीका देखती हूँ, 5 प्लस 4 9 हो गया, अब 9 से 20 बना, 9 दूनी 18 प्लस 2, 9 टू ज़ा 18 प्लस 2 कितना हो गया 20। 3 प्लस 8 11, 11 इंटू 2 22 प्लस 2 24, 9 प्लस 4 13, 13 इंटू 2 26 प्लस 2 तो क्या आ गया 28। 9 प्लस 4 13, 13 को किससे गुना किया 2 के साथ, 13 दूनी 26 प्लस 2 कितना हो गया 28, तो मेरा उत्तर आ गया 28।
चले अगला प्रश्न है कोडिंग डिकोडिंग का। अब कोडिंग डिकोडिंग में ऑपोजिट का कोड दिया हुआ है। ऑपोजिट का कोड है N O Q P T J S D. कोशिश करें कि उसी के नीचे आए, ठीक है। तो ये पंद्रह, ये चौदह, तो माइनस वन, ये सोलह और ये पंद्रह माइनस वन, ये सोलह और सत्रह ये प्लस वन, ये पंद्रह ये सोलह ये प्लस वन, ये उन्नीस से बीस प्लस वन, नौ से दस प्लस वन, ये माइनस वन, ये माइनस वन। तो शुरू में और एंड में क्या हो रहा है? माइनस वन। शुरू में और एंड में क्या हो रहा है? माइनस वन। बीच में सारा क्या आ रहा है? प्लस वन। शुरू में एंड में माइनस वन, बीच में सारा प्लस वन। अब मुझसे पूछा है स्ट्रेट का कोड बताएं। अब स्ट्रेट के कोड में मैंने पोजीशन वैल्यूज डाली, ये डाल दी। अब मैंने किया शुरू में और एंड में माइनस वन, बीच में सारा प्लस वन, उन्नीस में से एक गए अठारह, बीस में से एक गए उन्नीस, अठारह प्लस एक उन्नीस, एक प्लस एक बी, सात प्लस एक आठ, आठ में से एक गए सात, बीस में से एक गए उन्नीस। तो मेरा उत्तर आ गया R G G B H G S. तो मेरा उत्तर आ गया सी। मैंने इसका कोड समझा, इस कोड में क्या हो रहा है? शुरू में और एंड में माइनस वन, बीच में सारा प्लस वन। तो शुरू में और एंड में माइनस वन, बीच में सारा प्लस वन। यहाँ पर भी किया minus one minus one plus one plus one minus one, तो क्या आ गया? R S S B H G S. चले अगला क्वेश्चन है ऑड पेयर बताना है। शॉपकीपर का कस्टमर होता है, डॉक्टर का पेशेंट होता है, लॉयर का क्लाइंट होता है, पर क्लर्क क्या होता है? फाइल नहीं, तो ये गलत हो गया। तो अलग मेरा कौन सा है? डी। शॉपकीपर का कस्टमर होता है, ठीक है, कस्टमर उससे शॉपकीपर से कुछ परचेज करता है, पेशेंट डॉक्टर, ठीक है, पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, क्लाइंट लॉयर के पास जाता है, पर फाइल क्लर्क के पास बिल्कुल नहीं। चलें अगला है ball is to bat, ink pot is to ink. अब इंक पॉट में हम क्या डालते हैं? इंक। वाइन किस में डालते हैं? बॉटल में। टी किस में डालते हैं? कप में। तो कौन सा अलग हो गया? बॉल बैट, ठीक है। इंक इंक पॉट में डालते हैं, वाइन बॉटल में डालते हैं, टी कप में डालते हैं। तो कौन सा अलग है? Ball bat.
चले अगला प्रश्न है, इसमें रेक्टेंगल्स को काउंट करें, कितने रेक्टेंगल्स हैं इसको काउंट करें। तो अब मैंने आपको बताया है कि जब आपके पास फिगर थोड़ी सी सिमिलर है, आपके पास फॉर्मूला है। अब क्या फॉर्मूला है ये, एक दो तीन चार, तो ये चार, ठीक है, ये वाले देखिए अपने पास ये चार। तो अब मैंने क्या करना है, इनको ऐड कर देना है। One plus two three, three plus three six, six plus four ten. तो इसमें मेरे पास कितने रेक्टेंगल्स आए, टेन। अगर मैं इनको काउंट करूंगी तो देखें पहला रेक्टेंगल, फिर दूसरा रेक्टेंगल, फिर तीसरा रेक्टेंगल, फिर चौथा रेक्टेंगल, ठीक है, फिर ये पांच, ये छः, फिर ये अगर मैं मर्ज करूँ तो ये सात, ऐसे ही तीन को मिलाया आठ, ऐसे मिलाया नौ, एक बड़े वाला दस। पर ये कर कर टाइम नहीं वेस्ट करना। तो रेक्टेंगल्स काउंट करते हुए आपने क्या करना है, जितने हिस्सों में बटा है उन सबको कर देंगे ऐड। तो कितने हिस्सों में बटा, दस, तो इनको ऐड कर दिया। अब ये देखिए ये भी सिमिलर है, तो वन टू, तो वन प्लस टू थ्री। अगर मैं चेक करूं, एक ये वाला बन रहा है, दूसरा ये वाला बन रहा है, तीसरा इन दोनों को मर्ज करके बन रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर भी वन प्लस टू, तो कितने आ गए, तीन, तो ये हो गए अपने पास सोलह। पर हम दो अभी भी मिस कर देंगे। देखिए मेरे पास सोलह भी ऑप्शन होगी, तो ध्यान से कीजिएगा। दो कौन से मिस किए हमने, कलर चेंज करके बताती हूँ। ये देखिए हम ये वाला मिस कर देते हैं सेवनटीन, ठीक है। ये जब मैं इनको मर्ज करूंगी तो ये भी तो एक रेक्टेंगल है, सतारवां। ऐसे ही यहाँ पे देखिए अठारवां, ठीक है, तो ये सेवनटीन और ये एटीन, तो कितने रेक्टेंगल्स आ गए टोटल एटीन। चलें अगला प्रश्न है अपने पास, क्वेश्चन में फिगर में बताएं अगला क्या आएगा, ठीक है, मुझे इससे अगला बताना है क्या आएगा। हाँ जी, अब देखें मेरे पास वन का वन, वन का वन, टू का फोर, यानी कि वन का स्क्वायर है वन और टू का स्क्वायर है फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर कितना आ जाएगा सिक्सटीन, तो मेरा उत्तर आ जाएगा सोलह, ठीक है। तो ध्यान से देखिए वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो ये क्या हो रहे हैं, एक दूसरे के स्क्वायर हो रहे हैं। चले अगला क्वेश्चन है मेरा कोडिंग डिकोडिंग का चार्जर। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है मेरा कोडिंग डिकोडिंग का ब्लंडर।
ब्लंडर दिया हुआ है और मेरे पास कोड है L B N U R E D. Quicker का कोड पूछा है, तो सबसे पहले मैं देखूंगी ब्लंडर का कोड ये कैसे बना। ठीक है, अगर हम ध्यान से देखें तो डी ई आर का क्या बन रहा है, आर ई डी, तो लास्ट में दो का क्या बन रहा है, आर ई डी। ठीक है, तो लास्ट में क्या बन रहा है, आर ई डी। ऐसे ही ब्लन का देखते हैं, ब्लन में क्या हो रहा है। हाँ जी, ब्लन में पहले दो इंटरचेंज, फिर ये वाले दो भी इंटरचेंज, तो पहले दो भी इंटरचेंज और ये वाले दो भी इंटरचेंज। ऐसे ही अब मुझे क्विकर में करना है, लास्ट के तीन क्या करने हैं, इंटरचेंज, आर ई के, तो आर ई के। अब क्यू यू में यू क्यू, आई सी में सी आई। ठीक है, क्यू यू का यू सी और आई सी का क्या आ गया, सी आई, तो अपना उत्तर आ जाएगा U Q C I R E की, तो उत्तर आ गया सी। चले अगला प्रश्न है, इसके अगली फिगर बताए कौन सी है, तो इसकी अगली फिगर बतानी है कौन सी है। अब मुझे पता है जब मेरी फिगर में कुछ चेंजेस नहीं हो रही, ठीक है, जब मैंने आपको बताया कि कुछ नया नहीं आ रहा, सिर्फ वही फिगर रोटेट हो रही है, तो आपको पहली से पांचवी फिगर पे ध्यान देना है। अब पहली से पांचवी फिगर बिल्कुल सेम, पहली से पांचवी फिगर बिल्कुल सेम, तो बी फिगर का बिल्कुल सेम आ जाएगा। तो पहली से पांचवी सेम, तो बी फिगर का बिल्कुल सेम, तो बी फिगर का बिल्कुल सेम क्या है, तीन, तो बी फिगर का बिल्कुल सेम क्या है, सी, तो मेरा आंसर आ गया थर्ड। चले अगला प्रश्न है, अगला एफ फिगर बताए कि एफ फिगर में क्या आएगा, तो अगला एफ फिगर में क्या आएगा ये बताना है। अब मैंने देखा ए से बी में क्या हो रहा है, अब मैं ये लाइन को नोट करती हूँ। हाँ जी, ए में यहाँ थी, बी में नीचे आई, फिर अंदर गई, फिर अंदर से रोटेट हुई, फिर बाहर आ गई। ठीक है, अब अगर मैं इसी फिगर में ए को ई के साथ नोटिस करूं तो ये यहाँ था और ये क्लॉकवाइज एक दो इधर आया। ठीक है, क्लॉकवाइज दो पोजीशन मूव किया, एक दो। अब ऐसे ही ये यहाँ पर है तो दो मूव करेंगे, एक दो, तो इधर आएगा और कहाँ पर आएगा, बाहर, तो बाहर आ रहा है फर्स्ट फिगर में, थर्ड फिगर में, फोर्थ फिगर में, तो फर्स्ट थर्ड या फोर्थ फिगर में आ रहा है। ऐसे ही बिंदी नोटिस करते हैं, ए फिगर में यहाँ आई और ई फिगर में ऊपर, ए फिगर में यहाँ है और ई फिगर में ऊपर है, तो एक दो एंटी क्लॉकवाइज ऊपर मूव करी, एंटी क्लॉकवाइज दो पोजीशंस। अब बी फिगर में जहां पर है एंटी क्लॉकवाइज, मतलब यहाँ आ जाएगी, तो ए फिगर नहीं हो सकती। ऐसे ही मेरे पास दो दो पोजीशंस मूव करना है मुझे, तो अपने पास ए नहीं हो सकती, थर्ड आ सकता है, फोर्थ भी नहीं आ सकता, तो मेरा उत्तर आ गया थर्ड। अब देखिए मैंने अभी बताया जब मेरा कुछ भी नया नहीं आ रहा, नया नहीं आ रहा, तो हमने क्या करना है, ए से ई फिगर नोटिस करनी है, ए से ई फिगर में क्या चेंज हुआ। अब ये लाइन दो मूव हुई क्लॉकवाइज, तो ये मैंने दो मूव कर दी क्लॉकवाइज। बिंदी भी क्या हुई, एंटी क्लॉकवाइज दो मूव हुई, तो एंटी क्लॉकवाइज दो मूव कर दी। तो ऐसे ही मैंने बी फिगर में ये क्लॉकवाइज दो मूव किया और बिंदी को दो और मूव किया एंटी क्लॉकवाइज। चलें अगला प्रश्न है अपना कोडिंग डिकोडिंग का। तो कोडिंग डिकोडिंग बहुत आ रही है पेपर में, जैसे मैं आपको बार बार बता रही हूँ। हाँ जी, ब्लेमिश का कोड है A O D P H V G. मुझसे पूछा है चैप्टर का कोड बताएं। पहले मैंने ब्लेमिश का कोड समझना है, फिर मुझे चैप्टर का कोड बताना है। तो ब्लेमिश का कोड समझते हैं ये कैसे बना। बी से ए माइनस वन, इधर बारह से पंद्रह प्लस तीन, पाँच से चार माइनस वन, तेरह से सोलह प्लस तीन। तो पोजीशन वैल्यूज याद करनी पड़ेंगी तभी कर पाएंगे क्वेश्चन। प्लस तीन, आठ से सात माइनस वन, तो माइनस वन प्लस तीन माइनस वन प्लस तीन माइनस वन प्लस तीन माइनस वन। तो अब ऐसे ही मुझे यहाँ पे करना है, मैंने पोजीशन वैल्यूज डाली। हाँ जी, यहाँ किया माइनस वन तो क्या आ गया बी, यहाँ किया प्लस तीन तो ग्यारह के, यहाँ किया माइनस वन तो जेड, यहाँ किया प्लस तीन तो उन्नीस, यहाँ माइनस वन एस, यहाँ किया प्लस तीन तो आठ, यहाँ किया माइनस वन तो कितना आ जाएगा क्यू। तो अपना उत्तर आ गया B K Z S S H Q. तो क्या आ गया B K Z S S H Q. चले अगला प्रश्न है अपना डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का। डिस्टेंस एंड डायरेक्शन में कह रहा है starting from a point X, Jayant walked 15 metre towards west. Jayant 15 metre west गया, ठीक है। फिर उसने लेफ्ट टर्न लिया और 20 मीटर गया। अब देखिए ऐसे जा रहा है तो इसका राइट टर्न कहाँ होगा ऊपर, तो लेफ्ट टर्न कहाँ होगा नीचे। फिर उसने लेफ्ट टर्न लिया और 15 मीटर गया। अब देखिए राइट टर्न होगा इधर, लेफ्ट टर्न होगा इधर, तो 15 मीटर।
मतलब जितना ये उतना ये। फिर उसने राइट टर्न लिया और 12 मीटर गया, तो राइट टर्न कहाँ होगा? नीचे, तो 12 मीटर ये आ गया। How far is Jayant from point X in which direction? अब मुझसे पूछा जा रहा है जयंत कितनी दूरी पे है फ्रॉम एक्स। अब ये एक्स है और ये जयंत है, तो कितनी दूरी पे है। अब ये देखिए मेरे पास कितना है 20 मीटर, ये 20 तो ये भी 20 और ये 12, तो कितना मीटर है 32 मीटर। ये 20 और 12 32। और किस डायरेक्शन में है, तो ये कौन सी डायरेक्शन है? साउथ, तो 32 मीटर साउथ। तो क्या आंसर आ जाएगा? 32 मीटर साउथ। चले अगला प्रश्न है pointing to a women in a photograph. एक वुमेन को पॉइंट आउट किया, स्पीकर ने कहा she is the only daughter, ये इकलौती बेटी है। किसकी? My father's mother in law. ठीक है, अब ये क्वेश्चन ट्री बना के भी कर सकते हैं और एज्यूम करके भी कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम करते हैं एज्यूम करके। अब मैन स्पीकर, तो जब भी क्वेश्चन को एज्यूम करके करना है आपको क्या करना है, स्पीकर को अपने आप को एज्यूम करना है। जो स्पीकर है वो आप खुद है और ये क्वेश्चन हमेशा पीछे से स्टार्ट होगा। ठीक है, तो पीछे से स्टार्ट किया, my father's mother in law, मैंने कहा मेरे पापा की सास। अब मैंने कहा मेरे पापा की सास, मेरे पापा की सास मतलब उसकी नानी, नानी की ओनली डॉटर है ये, तो नानी की ओनली डॉटर, तो नानी की ओनली डॉटर कौन होगी? आपकी मम्मी। तो वुमेन इस मैन की क्या लगी? मदर। दोबारा सुने, जब भी क्वेश्चन को स्पीकर से स्टार्ट करना है कहाँ से स्टार्ट करेंगे? पीछे से। तो आपने पीछे से स्टार्ट किया, आपने किया मैन से, तो पीछे से पढ़ा मेरे पापा की सास, मेरे पापा की सास आपकी क्या हुई? नानी, नानी की इकलौती बेटी, नानी की इकलौती बेटी आपकी क्या हो गई? मम्मी। चलें अगला प्रश्न है सीरीज का। ठीक है, मुझे इस सीरीज को कंप्लीट करना है। अब देखिए जब मेरे पास क्वेश्चन ऐसे आ जाए डेसिमल वाला, तो आपने देखना है डिफरेंस पचवंजा में से पॉइंट फाइव यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव। अब देखिए कैसे माइनस करेंगे, ऐसे, ठीक है, जब कुछ भी नहीं है तो फिफ्टी लगा देंगे, तो ये पाँच, ये जीरो, ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव। अगले में कितना है? जीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव है ये, टेन का। सिक्सटी फाइव में से फिफ्टी फाइव गए टेन। अब इधर मैंने देखा ज़ीरो पॉइंट एट्टी और ये ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव, तो मुझे ये माइनस करना है। तो ये सात, ये दस, दस में से पाँच गए पाँच, ये कितना आ गया ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन, तो ये कितना आ गया ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन। तो अगला मुझे देखना है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी, ये पाँच का, ये दस का, ये पंद्रह का, ये बीस का। तो जब मैं आठ में ज़ीरो पॉइंट टू को ऐड करूँगी तो मेरा आंसर आ जाएगा वन, तो वन आंसर आ जाएगा। तो मेरा आंसर हो गया सी। चले अगला प्रश्न फिर से सीरीज का है, मुझे इसको कंप्लीट करना है। हाँ जी, अब इस क्वेश्चन में हम डिफरेंस देख के करते हैं, शायद डिफरेंस से काम आ जाए। दो में एक, तीन का, सात का, पंद्रह का, इकतीस, वन ट्वेंटी वन में से फिफ्टी एट माइनस किया, ग्यारह में से आठ गए तीन, ग्यारह में से पाँच गए एट्टी थ्री, सॉरी सिक्सटी थ्री। ठीक है, अब इससे नहीं पता चला, एक बार दोबारा डिफरेंस किया, दो का, चार का, आठ का, सोलह का, बत्तीस। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है आपके पास जो डिफरेंस है वो क्या हो रहा है डबल, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू। ये क्या हो गया डिफरेंस, क्या हो गया डबल। अब मुझे अगला बताना है, तो ये थर्टी टू है तो ये कितना हो गया सिक्सटी फोर का, तो सिक्सटी थ्री प्लस सिक्सटी फोर कितना आ गया वन ट्वेंटी सेवन। सिक्सटी थ्री में सिक्सटी फोर ऐड किया कितना आ गया एक सौ सताईस, तो इसमें हमने एक सौ इक्कीस में एक सौ सताईस ऐड किया टू फोर्टी एट, तो मेरा उत्तर आ गया टू फोर्टी एट। दोबारा देखिए, मैंने ये किया, मैंने एक बार डिफरेंस किया नहीं पता चला, मैंने अगेन डिफरेंस किया, दो का, चार का, आठ का, सोलह का, बत्तीस का, तो चौंठ का, तो मैंने चौंठ ऐड किया तो कितना आ गया टू फोर्टी एट। चले अगला प्रश्न अपना फिर से आ गया ब्लड रिलेशनशिप का, तो चले ब्लड रिलेशनशिप एज्यूम करके करते हैं। मैन, मैन कौन है? स्पीकर, तो पीछे से पढ़ा my father's only daughter in law, मेरे पापा की बहू, तो मेरे पापा की बहू आपकी क्या हो गई वाइफ, मेरे पापा की बहू आपकी क्या हो गई वाइफ। वाइफ की ये ओनली डॉटर है, तो वाइफ की इकलौती बेटी आपकी क्या हो गई बेटी। अब क्वेश्चन में पूछ रहे हैं वुमेन उस मैन की क्या लगी, तो वुमेन उस मैन की क्या लगी डॉटर। दोबारा देखते हैं, pointing to a woman in a photograph a man से, स्पीकर ने कहा my father's only daughter in law, मेरे पापा की इकलौती बहू, मेरे पापा की इकलौती बहू मतलब आपकी वाइफ, वाइफ की ओनली डॉटर मतलब आपकी बेटी, तो आपकी बेटी आ गई।
चले अगला प्रश्न है pointing to a woman a man says. हाँ जी, फिर से आपके पास ब्लड रिलेशनशिप का। चलिए अब इसे ट्री बनाते हैं। Pointing to a woman, woman को पॉइंट आउट किया। स्पीकर ने कहा she is the sister in law, ये सिस्टर इन लॉ है किसकी? Only daughter of my mother in law's husband. ये सिस्टर इन लॉ है किसकी? मेरी बेटी के मदर इन लॉ के हस्बैंड की। चले अब एज्यूम करके करते हैं, ट्री बना के थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाएगा क्योंकि सारे रिश्ते क्या हैं शादी के बाद के। तो चलें, स्पीकर कौन है? मैन। तो मैन से पढ़ा my mother in law's husband. Man कह रहा है मेरी सास का हस्बैंड मतलब ससुर, ससुर की ओनली डॉटर, ससुर की ओनली डॉटर कौन होगी? आपकी वाइफ। वाइफ की ये सिस्टर इन लॉ है, तो आपकी वाइफ की सिस्टर इन लॉ कौन होगी? आपकी बहन। तो वाइफ की सिस्टर इन लॉ कौन होगी? आपकी बहन या आपकी भाभी। तो मेरा आंसर आ जाएगा मैन, वुमेन मैन की क्या लगी? तो वुमेन मैन की क्या लगी? सिस्टर। चले दोबारा सुने, मैन स्पीकर पीछे से पढ़ा मेरी सास का हस्बैंड, मेरी सास का हस्बैंड मतलब ससुर, ससुर की ओनली डॉटर, ससुर की ओनली डॉटर मतलब उसकी आपकी वाइफ, वाइफ की सिस्टर इन लॉ तो आपकी बहन हो गई। चलिए अब अगला क्वेश्चन आपका एज्यूम करके नहीं होगा, आपको बनाना ही पड़ेगा। क्यों बनाना पड़ेगा? क्योंकि इसमें पॉइंटिंग टू वाला कुछ है ही नहीं, तो जब पॉइंटिंग टू वाला ना हो तो बनाना ही पड़ता है। A man introduce the boy coming with him. एक मैन ने एक बॉय को इंट्रोड्यूस किया जो उसके साथ आ रहा था, ठीक है। तो मैन ने एक बॉय को इंट्रोड्यूस किया जो उसके साथ आ रहा था। उसने कहा ये लड़का है। किसका लड़का है? एक फादर का। ये लड़का है एक फादर का, और वो फादर कौन है? My wife's daughter, father of my wife's daughter. ये फादर हैं मेरी वाइफ की डॉटर के, ठीक है। अब देखिए बनाते हुए फिर से प्रॉब्लम आ रही है, दोबारा देखते हैं। एक इंटर बॉय ने इंट्रोड्यूस किया मैन को अपने साथ, उसने कहा वो लड़का है। किसका लड़का है? एक फादर का, और वो फादर किसका है? My wife's daughter. अब देखिए स्पीकर इसमें मैन था, स्पीकर की वाइफ, हाँ जी स्पीकर की वाइफ, तो स्पीकर की वाइफ मतलब उसकी वाइफ, वाइफ की डॉटर, वाइफ की डॉटर मतलब उसकी डॉटर, उसकी डॉटर के फादर मतलब वो खुद, उसका लड़का है ये, तो उसका लड़का है। अब क्वेश्चन पूछ रहे हैं बॉय मैन का क्या लगा, तो बॉय मैन का क्या लगा? सन। तो जो क्वेश्चन आपके ट्री बना के नहीं होते वो एज्यूम करके हो जाएँगे, जो एज्यूम करके नहीं होते वो ट्री बना के हो जाएँगे। तो आपने दोनों तरीकों सीखने हैं और दोनों तरीकों से ट्राई करना है। ये क्वेश्चन दोबारा पढ़ रहे हैं। एक मैन, जो स्पीकर है वो कौन है? मैन।
My wife's daughter, my wife's daughter मतलब उसकी डॉटर, उसकी डॉटर के फादर, उसकी डॉटर के फादर मतलब वो खुद, उसका बेटा है ये, तो उसका बेटा है ये, तो उसका ये क्या लगता है, बॉय उसका क्या लगता है, सन। चले अगला प्रश्न है अपना नंबर सीरीज का। मुझे कह रहा है कि बताए इसके बाद क्या आएगा। चले इसको नीचे लिख लेते हैं 789। मैंने इसमें देखा 23 का गैप, फिर यहाँ देखा 46 का गैप, तो अगर मैं इसको माइनस करती हूँ तो ये देखिए 46 का गैप आ रहा है। 13 में से 7 गए 6, ये 4, 10 में से 6 गए 46, मतलब गैप क्या हो गया, डबल। अब अगर मैं देखूंगी यहाँ पे और डबल हो जाएगा 969, फिर और देखेंगे 69 और 23, 9 और 3 12, 92, फिर और देखेंगे 92 प्लस 23, 5, 9 और 2 11, 115। अब मुझे और 23 ऐड करना है, तो 115 में 23 ऐड किए 138, तो 789 में 138 को ऐड करना है। 8 और 9 17, 9 और 3 12, 927, तो मेरा उत्तर आ गया 927। मैंने डिफरेंस देखा 23 का गैप, 46 का गैप, 69 का गैप, 92, और इसमें ये डबल डिफरेंस देखेंगे तो 23 23 23 बढ़ रहा है, तो 23 23 बढ़ रहा है, तो 115 में मैंने 23 बढ़ा दिया, ठीक है, तो 23 बढ़ा दिया तो 138 बढ़ाना है, तो 789 में 138 बढ़ाएंगे तो कितना उत्तर आ जाएगा, 927। चले अगला क्वेश्चन है, मुझे इस फिगर में एम्बेडेड फिगर बतानी है। अब ये फिगर मुझे दी हुई है, मुझे देखनी है कि ये कहाँ रल मिल गई है, कहाँ घुस मिस गई है, तो मुझे ये फिगर रल मिल गई है जहाँ पर, वो ढूंढनी है। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पर दिख रहा है। सबसे पहले मैंने सेम साइज की देखनी है और सेम साइज की मुझे दिख रही है, तो उत्तर आ गया ए। चले अगला क्वेश्चन है, इस फिगर को कंप्लीट करें, कंप्लीट द फिगर। अब मुझे इस फिगर को कंप्लीट करना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, अब देखिए मुझे ये सर्कल चाहिए और ये लाइन, ये नहीं है, डी आंसर। तो डी में देखिए ये मेरे पास सर्कल है और ये लाइन है और फिर ये स्क्वायर है, तो क्या आंसर आ जाएगा? डी। तो मेरा उत्तर आ जाएगा डी फिगर। चले अगला प्रश्न है, मुझे इसको कंप्लीट करना है। तो इसको कंप्लीट करने के लिए मेरे पास एक तो यहाँ लाइन आएगी, फिर ये ऐसे आएगा, तो मेरे पास यहाँ पर एक ऐसे और एक ऐसे करके आएगा। तो ए फिगर नहीं हो सकती, बी फिगर आ सकती है, सी और डी भी नहीं आ सकती, तो उत्तर आ जाएगा बी फिगर। चले अगला प्रश्न है, इस फिगर का मिरर इमेज बताएं। मिरर इमेज मतलब दर्पण इमेज। आपको मैंने पहले भी करवाया हुआ है। दर्पण इमेज में जो दर्पण होगा वो या तो यहाँ होगा या यहाँ, ठीक है, या इधर होगा या इधर। और आपको क्या करना है, ये लेफ्ट ये राइट, ठीक है, ये लेफ्ट ये राइट, तो मेरा भी ये राइट हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, लेफ्ट। तो right left right left right left, तो मेरा उत्तर वो होगा जिसमें ये वाली साइड इस साइड आ जाएगी। तो ए फिगर में आ रही है, बी फिगर में भी आ रही है, सी में नहीं आ रही, डी में आ रही है। तो ये जो राइट वाली फिगर है ये इधर आ जाएगी। अब देखिए जो ये इधर है ये भी तो इधर आएगा, तो इसमें नहीं आ रहा, बी में भी नहीं आ रहा, तो मेरा उत्तर हो जाएगा डी, क्योंकि ये वाला देखिए बिल्कुल ऐसा है, तो ये वाली चीज़ मेरी इधर आएगी इस साइड, तो ये वाली आ रही है, तो मेरा उत्तर आ गया डी। खाकी वर्दी इस साल लेकर रहेंगे। तो चलिए ऐसे ही जुड़े रहिए Gyanm के साथ और ऐसे ही पढ़ते रहिए लगन से। हम अगली वीडियोस में और क्वेश्चंस लेकर आएंगे। Thank you.